तो आ, हमने ये देखा कि भाई हमारे यहाँ जो है कॉन्स्टिट्यूशन ना बहुत आसानी से आ, आ, संशोधित किया जा सकता है और ना ही ऐसा तरीका है कि जिसको संशोधन करने में बड़ी मुश्किल आ जाए। अब देखिए फिर अगला पॉइंट क्या है, एडल्ट सफरेज। और सफरेज का मतलब ये है कि मताधिकार, मत देने का अधिकार, जो वोट करते हैं ये वोटिंग राइट्स से रिलेटेड है एडल्ट सफरेज। तो इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या प्रोविज़न कर रखा है कि जो भी बालिग हो चुका है, 18 साल से ऊपर का हो चुका है, उसको वोट देने का अधिकार मिल जाता है। अगर आप देखें तो, और यहाँ पे ये भी है कि इस एडल्ट सफरेज में इस बात से कोई मतलब नहीं कि कोई हिंदू है, मुसलमान है, कोई महिला है या पुरुष है या ऊंची नीची जाति का, इस बात से कोई मतलब नहीं है। जबकि अगर आप देखें यूरोप जो अपने आप को बहुत सिविलाइज्ड मानता है, उन्हीं ने भी वोट देने का अधिकार, जबकि वोट देने का सिस्टम कहीं ना कहीं वहीं से हो रहा है, डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट वहीं से हो रहा है, उन्हीं ने भी अपने यहाँ अभी सौ साल पहले या 1930-20 के आसपास जो है वोट देने का अधिकार मिला था। और दूसरी चीज़ ये कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशन लागू होने से पहले जो वोट देने का अधिकार था उसमें भी या और भी दूसरे देशों में बहुत सारी चीज़ों को देखा जाता था कि आपके पास कितनी ज़मीन है, आपका स्टेटस क्या है, तो ये सारी चीज़ें देखकर वोट देने का अधिकार मिलता था। हमारे यहाँ ये बात बिल्कुल नहीं है। फिर क्या है, हमारे यहाँ बात ये है कि जो भी व्यक्ति 18 साल से ऊपर का है उसको वोट देने का अधिकार मिल जाएगा। फिर अगला पॉइंट क्या है हमारा, अगला पॉइंट है सिंगल सिटीजनशिप। सिंगल सिटीजनशिप का मतलब यह है कि एक एकल नागरिकता, और इस एकल नागरिकता का मतलब यह है कि हमारे यहाँ पूरे भारत के लिए एक ही सिटीजनशिप है। ऐसा नहीं है कि आपके राज्यों के लिए आपको अलग सिटीजनशिप लेनी पड़े और भारत पूरे देश के लिए एक अलग सिटीजनशिप हो, ऐसा होता है। ऐसा यूएसए में है। उनका अगर मान लीजिए कोई भी राज्य कैलिफोर्निया है तो कैलिफोर्निया कोई भी व्यक्ति जो यूएसए का रहने वाला है वो कैलिफोर्निया का भी सिटीज़न होगा, उनके यहाँ का भी होगा और पूरे इस यूएसए। तो उनके पास कह सकते हैं कि जिस तरह से हम लोगों का वोटर कार्ड होता है ना, तो एक ही वोटर कार्ड होता है। उनके यहाँ इस कैलिफोर्निया स्टेट का भी आधार कार्ड या वोटर कार्ड होगा और यूएसए पूरे देश का भी होगा। हमारे यहाँ ऐसा सिस्टम नहीं है। तो ये हमारी जो सिटीजनशिप है यानी कि आधार कार्ड सिंगल एक है जो पूरे भारत में मान्य है, वही चलेगा। ऐसा नहीं होगा कि आप महाराष्ट्र के हैं तो महाराष्ट्र का भी आपके पास एक कार्ड होगा और पूरे देश के लिए भी एक कार्ड होगा। तो हमने क्या रखा है, हमने सिंगल सिटीजनशिप रखा है। इस, इस समय इस चीज़ में एक दिक्कत थी। दिक्कत क्या थी कि जैसे मान लीजिए कि अगर कोई आ, आ, कैलिफोर्निया का है, तो होगा क्या कि जो, अ, जब भी कोई पब्लिक ऑफिस वगैरह की बात होगी, जैसे I S P C S या, अ, सरकारी नौकरी की बात होगी, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे रुझान जो है इसका रहे कि ये पता चल जाए कि भाई ये कहाँ के हैं, ये, अ, इस स्टेट के हैं, तो इनकी तरफ कहीं ना कहीं बायसनेस हो सकती है। हमारे यहाँ ऐसा कहीं नहीं है। आप जुडिशरी के लिए पूरे हिंदुस्तान में कहीं पे भी जाके एग्ज़ाम दे सकते हैं, आपसे कोई नहीं पूछेगा कि आप कहाँ के हैं। आप देखते हैं I S P C S के एग्ज़ाम होते हैं, पूरे भारत से लोग पार्टिसिपेट करते हैं। सिंगल सिटीजनशिप, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब देखिए अगला पॉइंट क्या है, फंडामेंटल राइट। आपने देखा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थर्ड में, पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट के बारे में बताया गया और फंडामेंटल राइट आर्टिकल 12 से लेके 35 तक में बताए गए। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को लंबा हो जाने की एक वजह यह भी है कि फंडामेंटल राइट का बड़ा डिटेल, अ, डिस्कशन किया गया और इस डिटेल डिस्कशन का मतलब ये है, इस डिटेल डिस्कशन का मतलब ये है कि आपके एक-एक राइट को कायदे से समझाया गया है। देखिए, जब अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो शुरुआत में उन्हीं ने ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट नहीं रखे थे, उनको कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके फंडामेंटल राइट रखने की ज़रूरत पड़ी। ठीक है, अब क्या है, अब यह है कि हमने शुरुआत में ही अपने फंडामेंटल राइट्स को कॉन्स्टिट्यूशन में रख लिया है, क्योंकि हम दूसरे देशों के अनुभव लेके आए थे। ठीक है, अच्छा एक चीज़ हम आपको बता दें कि जब हम आपको बताते हैं कि लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन, तो हमने अपने संविधान को लिखने में 60 देशों के संविधानों को पढ़ा और समझा था। तो हमको जिस देश की जो भी अच्छी बात लगी वो हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल कर ली। ठीक है, अब देखिए डायरेक्टिव, ये तो बात समझ में आ गई फंडामेंटल राइट, तो फंडामेंटल राइट में आपके सारी चीज़ें आ गई, इसी में फ्रीडम ऑफ स्पीच भी है, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी भी है, वो फंडामेंटल राइट आपका सेकंड सेमेस्टर में है और, अ, उसमें पढ़ेंगे। ठीक है, directive principle of state policy, ये आपका 36 से लेके 51 तक में प्रोविजन इसके दिए गए हैं और इसका मतलब ये है कि ये सरकारों के लिए निर्देश हैं कि सरकारों को क्या करना और क्या नहीं करना है। ठीक है, तो अब आपको ये समझ में आ गया कि हमको क्या करना और क्या नहीं करना है, मतलब हमको का मतलब सरकारों को। तो स-, इसमें बहुत सारे ऐसे डायरेक्टिव हैं, ऐसे निर्देश हैं जो सरकारें करेंगी। जो भी सरकार चुन के आती है उसको डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को पूरा करना होगा, ऐसा उनके लिए एक मार्गदर्शक यानी कि, अ, गाइडिंग प्रिंसिपल है। और वो इसलिए कि उसमें क्या है, आर्थिक समानता की बात है। आर्थिक समानता का मतलब जो आपकी इकोनॉमिकल इक्वालिटी, कि सबके पास रोज़गार होना चाहिए, सबके पास अवसर होने चाहिए, सबके पास शिक्षा होनी चाहिए, सबके पास, अ, अगर, अ, कोई कमज़ोर है, अ, अ, किसी वजह से, चाहे वो, अ, दयनीय स्थिति में, दयनीय स्थिति का मतलब मान लीजिए, अ, वृद्ध है, अ, आपका दिव्यांग है, तो इस तरह के लिए सरकार उनकी मदद करने का प्रोविज़न भी करती है। आपने देखा होगा विधवा पेंशन आती है, ओल्ड एज पेंशन आती है, तो ये सारी की सारी डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैं कि इनको सरकार को करना होगा। और ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं ये क्या कहलाते हैं, वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट कहलाते हैं। और वेलफेयर स्टेट का मतलब ये होता है कि लोक कल्याणकारी राज्य। इस लोक कल्याणकारी राज्य का मतलब जिसमें लोगों का कल्याण निहित हो, ठीक है। तो लोक कल्याणकारी राज्य के लिए जो निर्देश हैं वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में दिए गए। फिर अगला पॉइंट आता है इंडिपेंडेंट जुडिशरी। अब देखिए इंडिपेंडेंट जुडिशरी क्यों ज़रूरी हो जाता है? इंडिपेंडेंट जुडिशरी इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आपने देखा कि हमारे यहाँ का जो सिस्टम है वो फेडरल सिस्टम है, एक तरफ राज्य है और एक तरफ केंद्र सरकार है, तो हो सकता हो कभी कोई डिस्प्यूट हो तो जुडिशरी इंडिपेंडेंट रखी जाएगी ताकि वो फैसले दे पाए। दूसरी बात यह है कि अगर सरकार का या जो, जो भी सरकार चल रही है उसका कंट्रोल अगर जुडिशरी पे होगा तो इस तरह से कहीं ना कहीं आ, जो सरकारें हैं वो निरंकुश हो जाएंगी, यानी कि एक तरह से डिक्टेटर हो जाएंगी। इसीलिए डेमोक्रेसी में जुडिशरी को इंडिपेंडेंट रखा जाता है और चाहे यूएसए हो या और भी जो डेमोक्रेटिक कंट्री हैं उनमें जुडिशरी की, जुडिशरी को स्वतंत्र रखा जाता है, उस पर सरकारों का नियंत्रण नहीं रखा जाता। इस पे, इस पॉइंट से संविधान में खुद ही बहुत सारे प्रोविज़न किए गए जिससे ये सुनिश्चित हो सके, एश्योर हो सके कि जुडिशरी हमेशा इंडिपेंडेंट रहे। <coughs> जैसे एक कारण और भी है, जैसे आपने देखा कि फंडामेंटल राइट हैं, फंडामेंटल राइट में अगर किसी व्यक्ति का फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आर्टिकल 32 के अंतर्गत वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। अच्छा, फंडामेंटल राइट लागू किसके अगेंस्ट होते हैं? लागू होते हैं स्टेट के अगेंस्ट। और स्टेट का क्या मतलब होता है? स्टेट का मतलब केंद्र और राज्य सरकार भी होता है, पार्लियामेंट भी होता है। तो इसका मतलब ये हुआ केंद्र और राज्य सरकार अगर ऐसा कोई कानून या आदेश बनाती है जो लोगों के फंडामेंटल राइट को छीन रहा है, तो ये लोग जनता क्या करेंगे? ये सुप्रीम कोर्ट चले जाएंगे। अगर ये सुप्रीम कोर्ट इंडिपेंडेंट नहीं होगा तो होगा क्या कि इनके फंडामेंटल राइट की सुरक्षा नहीं हो सकेगी। इसलिए जुडिशरी को इंडिपेंडेंट रखा गया है। उसकी कई वजहें हैं, लेकिन मोटी-मोटी बातें ये हैं, क्योंकि हम लोग डिटेल तो नहीं पढ़ रहे हैं लेकिन केवल विशेषताएं पढ़ रहे हैं, तो यहाँ से कवर हो जाएगा। फिर उसके बाद में देखिए फंडामेंटल ड्यूटी की बात आती है, और फंडामेंटल ड्यूटी, हमने फंडामेंटल ड्यूटी पे पूरा लेक्चर डाला हुआ है, उसमें है कॉन्स्टिट्यूशन में सबसे बेहतर प्रोविज़न में से या बेस्ट में से एक हमें ये भी लगता है फंडामेंटल ड्यूटी का। फंडामेंटल ड्यूटी आपके आर्टिकल 51 में बताई गई हैं और, अ, 51 में ये फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से जोड़ा गया था 1976 में। सबसे बेहतरीन प्रोविजंस में से कि अगर वाकई में अगर हम लोग अपनी फंडामेंटल ड्यूटी अच्छे से समझ लें, अच्छे से जान लें, तो बहुत सारी समस्याओं का सम-, जो समाधान है वो हो जाएगा। फिर उसके बाद में देखिए हमने अपने ही इसी कॉन्स्टिट्यूशन में प्रिवेंटिव डिटेंशन से रिलेटेड प्रोविज़न के लिए भी प्रावधान कर रखे हैं। और प्रिवेंटिव डिटेंशन क्या होता है कि कहीं ना कहीं जो कहीं ना कहीं एंटी नेशनल लोग हैं, जो देश को तोड़ने का काम करने वाले लोग हैं, तो हम उनको उनके कामों को करने से पहले ही रोक लें, इसके लिए प्रिवेंटिव डिटेंशन से रिलेटेड प्रोविज़न है। आर्टिकल 22 में इसके लिए प्रोविज़न रखे गए हैं। ठीक है, तो हमने ये देखा कि हमारा ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है, आ, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, ये अगर आप पढ़ लेंगे तो आपका बहुत सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। चलिए, thank you.